Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में बात करेंगे index and rankings, महत्वपूर्ण सूचकांक और रैंकिंग Last 4 मंथ का। लास्ट के 4 मंथ में जितने भी index rankings हुए हैं उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे इंडिया की रैंकिंग क्या है, भारत की क्या रैंकिंग है, उस सूचकांक में टॉप के नेशंस या फिर रिपोर्ट क्या है, कौन सी संस्था उस Index को जारी करती है, सब कुछ देखेंगे डिटेल में। तो आप बने रहे वीडियो पे एंड तक। इसके साथ साथ मैं कहूँगा, आपने अगर बुक्स एंड ऑथर्स का वीडियो नहीं देखा लास्ट 3 मंथ के पुस्तक एवं लेखक, तो उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखें। उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। इसके साथ साथ 1 से 5 जुलाई तक के बीच का current affairs, July current affairs भी अपलोड कर दिया गया है, तो उसे भी आप ज़रूर देखें। सो, इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, बात करेंगे index and rankings लास्ट के 4 महीने के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट है Hurun global unicorn index 2023। Global unicorn index 2023 किसके द्वारा पब्लिश किया गया? Hurun research institute. Hurun research institute ने इसको पब्लिश किया है। भारत की रैंकिंग क्या है? थर्ड रैंक पे। India is rank third on the index with 68 unicorns. कुल 68 यूनिकॉर्न कंपनी के साथ भारत तीसरे पायदान पे है। और बात करें तो यूनिकॉर्न जो टॉप किया इस लिस्ट में वो है बायजूस, उसके बाद स्विगी और फिर ड्रीम इलेवन। तो ये तीन टॉप किए हैं भारत की तरफ से जो यूनिकॉर्न्स हैं इस लिस्ट में। अगर हम बात करें ग्लोबल यूनिकॉर्न लिस्ट तो सबसे नंबर 1 पे कौन है? बाइट डांस, जो कि चाइना का है। ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। स्पेस एक्स यूएस से एरोस्पेस कंपनी है, आप जानते हैं इसके बारे में। एंट ग्रुप चाइना का है, ये फिनटेक कंपनी है। तो टॉप 3 ये तीनों हैं जो यूनिकॉर्न है ग्लोबली टॉप 3 रैंक पे हैं, बाइट डांस, स्पेस एक्स और एंट ग्रुप चाइना। ये लिस्ट आप देख सकते हैं। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न किस देश के हैं? यूएसए के हैं, कुल 666, 666। दूसरे नंबर पे है चाइना 316। और काफ़ी अच्छी मतलब भारत की रैंकिंग है कि भारत दूसरे देशों से काफ़ी ऊपर है, थर्ड रैंक पे है 66 यूनिकॉर्न के साथ। चौथे पे यूनाइटेड किंगडम और पांचवें पे है जर्मनी। बस 5 आपको याद रखने हैं किसी भी चीज़ के, मैक्सिमम 5, इंपॉर्टेंट 3, टॉप 3 आपको याद रखने हैं। तो भारत 66 यूनिकॉर्न कंपनीज के साथ टॉप 3 पे है, जिसमें बायजूस, ड्रीम इलेवन और स्विगी है। स्विगी सेकंड पे है, ड्रीम इलेवन थर्ड पे है। अब हम इसी का डिटेल देखते हैं कि सैन फ्रांसिस्को जो यूएसए में है, retain as a title of world unicorn capital. तो सैन फ्रांसिस्को में कुल 181 यूनिकॉर्न है, तो ये टॉप पे है। अगर सिटी वाइज की बात करें तो सैन फ्रांसिस्को नंबर 1 पे है कुल 181 यूनिकॉर्न के साथ। न्यूयॉर्क सेकंड पोजीशन पे है 126 यूनिकॉर्न के साथ, फॉलोड बाय बीजिंग 75 यूनिकॉर्न के साथ, शंघाई 66 यूनिकॉर्न के साथ, लंदन पांचवें रैंक पे है 42 यूनिकॉर्न के साथ। उसके बाद बेंगलुरु ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कौन सा भारतीय शहर टॉप में है। तो बेंगलुरु और जो कि शेंजन चाइना में है 33 यूनिकॉर्न के साथ इस टॉप 10 में है, ये भी आप ध्यान रखिए। San Francisco number 1 city with most unicorn, New York second, Beijing third, Shanghai fourth, London fifth and sixth पे बेंगलुरु। ठीक है, तो ये इसका रहा हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स। आगे बात करते हैं, सेकेंड है top 10 busiest airport world wide international airport council के द्वारा। तो इसमें भारत का जो एयरपोर्ट है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली, इसको 9th रैंक दिया गया, 9th busiest airport world wide, दुनिया भर में 9वें पायदान पे है भारत का ये एयरपोर्ट। टॉप 5 एयरपोर्ट कौन है देख लेते हैं। Hartsfield Jackson Atlanta international airport USA, दूसरा डेलास फोर्ट एयरपोर्ट यूएसए, तीसरा डेनवर एयरपोर्ट यूएसए, चौथा शिकागो एयरपोर्ट यूएसए और पांचवा दुबई एयरपोर्ट यूएई। ठीक है, तो ये 5 एयरपोर्ट टॉप पे हैं। बस आपको 3 ध्यान रखने हैं। भारत का जो एयरपोर्ट है Indira Gandhi airport 9th rank पे, 9th busiest airport world wide है as per this index ranking. According to ACI the top 10 airports which account for 10% of global traffic. ठीक है, 10% जो ग्लोबल ट्रैफिक होता है दुनिया के टॉप 10 एयरपोर्ट इसको संभाले हुए है। नेक्स्ट है वर्ल्ड्स वेल्दिएस्ट सिटीज रिपोर्ट। ठीक है, दुनिया का ऐसा शहर जो सबसे वेल्दिएस्ट है, और ये रिपोर्ट जारी किया गया हेनले एंड पार्टनर्स के द्वारा, लंदन बेस्ड। जो 5 शहर है सबसे वेल्दिएस्ट है वो है न्यूयॉर्क 1 है, Tokyo, Bay Area USA, London 4th और सिंगापुर 5। ये 5 दुनिया के शहर है जो सबसे वेल्दिएस्ट हैं। जो भारतीय शहर उसकी रैंकिंग क्या है? मुंबई 21वें रैंक पे है, सबसे wealthiest nation in the world. Delhi 36 rank पे है, बेंगलुरु उसके बाद है 8 बिलियनर्स के साथ, कोलकाता 7 बिलियनर्स के साथ और हैदराबाद 5 बिलियनर्स के साथ। तो आपको याद रखना है मुंबई, दिल्ली, बेंगलुरु, कोलकाता और हैदराबाद। ठीक है, अगर हम बात करें यूएसए तो USA leads with 10 out of 50 cities in the world. तो सबसे ज़्यादा वेल्दिएस्ट सिटी है दुनिया भर में यूएसए में। दुनिया का जो टॉप 50 वेल्दिएस्ट सिटी है उसमें सबसे ज़्यादा यूएसए में है टॉप 10, तो यूएसए लीड्स कर रहा है इसमें। आप देख सकते हैं ये ranking New York, Tokyo, Bay Area, London, Singapore, Los Angeles, Hong Kong, Beijing, Shanghai, Sydney, top 10 में ये सारे शहर हैं। ये भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, एलपीआई यानी कि लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस रिपोर्ट 2023 सातवां संस्करण था। किसके द्वारा जारी किया गया? वर्ल्ड बैंक के द्वारा। कि कौन सी कैटेगरी है? Customs, infrastructure, international shipment, logistic competence and tracking tracing. Bharat की रैंकिंग क्या है? अड़तीस, थर्टी एट्थ रैंक है globally. India share the thirty eighth rank with other country. कौन कौन से देश हैं? लिथुआनिया, पुर्तगाल, सऊदी अरेबिया, तुर्की। तो आपको ये ध्यान रखना है, आपसे सवाल पूछ दिया जाएगा इंडिया लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस रिपोर्ट में किस देश के साथ रैंकिंग शेयर करता है, which of this is not among them, ऐसे पूछेगा सवाल कि कौन सा वो देश नहीं है। अब पांच ऑप्शन या फिर चार ऑप्शन रहेंगे तो लिथुआनिया रहेगा, पुर्तगाल रहेगा, सऊदी रहेगा, तुर्की रहेगा, कोई एक कंट्री रहेगा जिसका नाम नहीं है। तो इस तरीके से सवाल कंफ्यूज करने के लिए हो सकते हैं। जो पांच कंट्री हैं टॉप शीट्स में, सिंगापुर है, फिनलैंड है, डेनमार्क, जर्मनी, नीदरलैंड और स्विट्जरलैंड। इन सब की रैंकिंग मतलब इन सब का स्कोर बराबर है, इसलिए थर्ड पे ही सीक्वेंस वाइज रखा गया। आपको याद रखना है सिंगापुर और फिनलैंड, ठीक है। और इसमें भारत की रैंकिंग है थर्टी एट। अब हम बात करते हैं मोस्ट क्रिमिनल रेट्स रैंकिंग, यानी कि क्रिमिनल्स और क्राइम जो होता है उसमें किसके द्वारा जारी किया गया? World of statistics. World of statistics highest crime rate पर वन लाख पीपल, सबसे टॉप पे है जहां सबसे ज़्यादा क्राइम रेट है वेनेजुला है रैंक वन पे। वेनेजुला वही देश है जहां ग्लोबली तेल सबसे ज़्यादा सस्ता है, लेकिन उस पर रोक के कारण वहां से इंपोर्ट दूसरे कंट्रीज नहीं कर पाती है। खैर वो अलग मैटर है। वेनेजुला रैंक वन पे है, पपुआ न्यू गिनी सेकेंड रैंक पे है, जहां अभी थर्ड पे साउथ अफ्रीका, फोर्थ पे अफगानिस्तान, होंडुरस फिफ्थ रैंक पे है। भारत की रैंकिंग है सेवेंटी वन, ठीक है। इंडिया का क्राइम इंडेक्स है फोर्टी फोर पॉइंट फोर थ्री, ये नंबर है। रैंकिंग की बात करें तो भारत की रैंकिंग है सेवेंटी वन, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है artificial intelligence index report by Stanford University, human centred artificial intelligence. Bharat की रैंक पाँच है। क्या है ये? मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जो ग्रोथ है, जो इन्वेस्टमेंट है, उसको दर्शाया है ये सूचकांक। इंडिया का इन्वेस्टमेंट है three point two four billion US dollar. Top पांच कंट्री जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इन्वेस्टमेंट है, सबसे नंबर वन पे यूएस है, चाइना है, यूनाइटेड किंगडम है थर्ड पे और इसराइल फोर्थ पे। देखिए अगर tech and science technology research development, इसमें अधिकतर आप पाओगे यूएसए चाइना टॉप पे, और बाकी चीज़ जो है uh, जो एनवायरनमेंट या फिर जो एथिक्स रिलेटेड है उसमें अधिकतर आप पाओगे डेन जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है वो सब। आप अधिकतर ये चीज़ आप नोटिस करोगे इस वीडियो में ही, या फिर कभी भी इंडेक्स रैंकिंग आप अगर देखोगे तो। तो ये हो गया भारत की रैंकिंग पाँचवें रैंक पे है।
अगला हम बात करते हैं वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर इन 2022। 2022 में मिलिट्री एक्सपेंडिचर खर्च में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? रिपोर्ट जारी की गया सिपरी के द्वारा, Stockholm based Stockholm International Peace Research Institute. यानी कह रहा है कि वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर 2022 में 3.7% से बढ़ के बाईस दो बाईस चालीस यूएस डॉलर बिलियन पे पहुंच गया। आई मीन बाईस चालीस दो हज़ार दो सौ चालीस बिलियन यूएस डॉलर पे पहुंच गया, इंक्रीमेंट 3.7% पे। Expenditure 81.4 billion dollar, India was fourth largest spender in 2022। तो भारत चौथे पायदान पे है दुनिया भर में मिलिट्री एक्सपेंडिचर में। और आप जानते हो कि डिफेंस में सबसे ज़्यादा बजट एलोकेशन होता है, इस बार हुआ है। यूएसए नंबर 1 पे, चाइना 2 पे, रशिया थर्ड पे, इंडिया फोर्थ पे, सऊदी अरब फिफ्थ पे, UK six, Germany seven, France eight, South Korea nine and Japan tenth. तो 10 मैंने आपको दिखा दिया, आपको 5 याद रखना है। कभी-कभी ऐसा पूछ दिया जाता है कि कोई G twenty, G seven nation top 10 में है या नहीं, ऐसा भी पूछा जाता है। आप ये देख सकते हो ग्राफ, ठीक है, जो अभी मैंने बताया वही चीज़ है। US, China, Russia, India, Saudi Arab. Total world military spending account for 2.2% of global GDP in 2022। यानी कि जो ग्लोबल सकल घरेलू उत्पाद है जीडीपी का, उसका 2.2% है total military spending. Largest military expenditure सबसे ज़्यादा कहाँ हुआ? यूरोप में हुआ, 13% का ग्रोथ हुआ। Global spending grow by nine, grew by 19% over the decade, ठीक है। तो अब देखिए ऐसा पूछ दिया जाएगा कि डेकेड में लास्ट 10 ईयर्स में जो ग्लोबल स्पेंडिंग है उसमें कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई? 19% की। सिपरी का हेडक्वार्टर कहाँ है? स्वीडन में। 1966 में स्थापना हुआ था इसका। नेक्स्ट है NIRF, National Institute of Ranking Framework. ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। आठवां संस्करण रहा इस बार का, 8th edition. IIT Madras top पे रहा पांचवी बार overall as well as in engineering category, followed by Indian Institute of Sciences Bengaluru, IIT Delhi third, IIT Bombay fourth, IIT Kanpur 5। ठीक है, बात करें यूनिवर्सिटी रैंकिंग तो Indian Institute of Sciences Bengaluru top पे रहा, जेएनयू सेकंड पे रहा, जामिया मिलिया इस्लामिया थर्ड पे रहा, दिल्ली जादवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता फोर्थ पे रहा और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी 5 रैंक पे रहा। मेडिकल यूनिवर्सिटी में टॉप पे रहा एम्स दिल्ली, मैनेजमेंट मेरा टॉप पे रहा IIM Ahmedabad, top in college Miranda House New Delhi. बस इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है, इतना ही याद रखना है और इतना ही था। अब हम आगे बढ़ते हैं फूड सेफ्टी इंडेक्स पांचवा संस्करण under the large state category. Food safety index ना मिनिस्ट्री, अ, स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। तो सबसे लार्ज स्टेट कैटेगरी में केरल टॉप पे रहा, पंजाब सेकंड पे रहा, तमिलनाडु थर्ड पे रहा। स्मॉल स्टेट कैटेगरी की बात करें तो गोवा टॉप पे रहा, फॉलोड बाय मणिपुर और Sikkim second and third. Union territory केंद्र शासित राज्य जम्मू कश्मीर टॉप पे रहा। तो आपको टॉप थ्री याद रखना है, केरल, गोवा और जम्मू कश्मीर, और तीनों काफ़ी अच्छी जगह है घूमने के लिए। तो फूड सेफ्टी इंडेक्स में पांचवा संस्करण केरल टॉप पे रहा बड़े स्टेट कैटेगरी में, गोवा छोटे स्टेट्स कैटेगरी में, छोटे स्टेट कहने का मतलब by area, and Jammu Kashmir in union territory category में। अब हम बात करते हैं global slavery index. Australia based Walk Free Education, International Labour Organization और आईओएम के द्वारा टॉप पाँच least prevalent nation with slavery, मतलब पहला क्या बोल रहा है ये, क्या मैं बता रहा हूँ, टॉप पाँच ऐसे देश जहाँ स्लेवरी सबसे कम है, Switzerland, Norway, Germany, Netherland and Sweden. Top पाँच देश जहाँ सबसे ज़्यादा स्लेवरी है, most prevalent slavery, North Korea, Eritrea, Mauritania, Saudi Arabia और तुर्की, ये पाँच देश हैं। अब हम बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें है, among G twenty nation India topped in global slavery index followed by China, Russia, Indonesia and Turkey है। यानी कि जी ट्वेंटी नेशन में भारत सबसे ज़्यादा जहाँ है प्रिवेलेंट ग्लोबल स्लेवरी है सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो इस तरीके से जो जैसे मैंने बताया आपको वैसे ही याद करना है। ये आप देख सकते हैं प्रिवेलेंस, ये आप देख सकते हैं ग्राफ को, छप्पन है वल्नरेबिलिटी और गवर्नमेंट रिस्पॉन्स 46, 8 है प्रिवेलेंस में, ठीक है। तो बस आपको ये याद रखना है कि जी ट्वेंटी नेशन में भारत टॉप पे रहा और टॉप लीस्ट प्रिवेलेंट और top most prevalent North Korea, North Korea, Eritrea, Mauritania, Saudi Arabia and Turkey. अब हम बात करते हैं most important global gender gap index by World Economic Forum. Bharat की रैंकिंग है 127 अमंग 146 कंट्री। स्कोर क्या है भारत का 0.643, ठीक है। इंडेक्स टॉप किया गया आइसलैंड, नॉर्वे, देखिए मैंने आप बोला था कुछ देर पहले, तो यही सारे देश है स्कैंडिनेवियन और उधर European country, Iceland, Norway, Finland, New Zealand and Sweden, ये पाँच हैं टॉप पे। बॉटम पाँच भी आपको याद रखने हैं, बॉटम पाँच पूछ दिया जाता है। अफगानिस्तान सबसे नीचे 146, चैड 145, अल्जीरिया 144, ईरान 143 एंड पाकिस्तान 142। किस क्राइटेरिया पे दिया जाता है? Index based on four parameters, ठीक है। Economic and participation and opportunity, educational attainment, health and survival, political empowerment. इन चारों में सबसे अच्छा भारत का परफॉर्मेंस है इसमें एजुकेशनल अटेनमेंट में, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट है global liveability index release by Economic Intelligence Unit London based. Ranking पांच कैटेगरी पे कैलकुलेट होता है, education, sustainability, health care, culture, environment and infrastructure. पांच शहर जो भारत, अब हम पहले ये बात करते हैं जो पांच सिटीज़ है ग्लोबली रहने योग्य। क्या कह रहा है ग्लोबल लाइवेबिलिटी इंडेक्स, पांच ऐसे शहर दुनिया के जो सबसे अच्छा रहने योग्य है इन इन पैरामीटर्स पे। तो वियना हो गया ऑस्ट्रिया की राजधानी, कोपेनहेगन डेनमार्क की राजधानी, Melbourne Austria Australia, Sydney Australia और कनाडा का वैंकूवर। तो ये पांच हैं top five cities global liveability index top में। भारत के जो शहर हैं, दिल्ली और मुंबई 141 रैंक पे है, चेन्नई 144 पे है, अहमदाबाद 147 पे है और बेंगलुरु 148 पे। तो ये चार आप इसके रैंकिंग आपको याद रखने हैं और पैरामीटर्स मैंने बता दिया। नेक्स्ट है द एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग ग्यारह संस्करण था। टॉप थ्री यूनिवर्सिटी कौन है? Tsinghua University China, Peking University China, National University of Singapore third rank पे। अब आपसे सवाल पूछा जाएगा भारत के कितने यूनिवर्सिटी फीचर किए लिस्ट में, तो इंडिया के कुल पचहत्तर यूनिवर्सिटी इस लिस्ट में फीचर किए हैं, जिसमें से आपको रैंकिंग याद रखना है। I I S C Bengaluru forty eighth rank, J S S academy research Mysuru sixty eighth rank, Shoolini University Bajol Himachal Pradesh seventy seven rank, Mahatma Gandhi University Research and Development Kottayam Kerala ninety five और triple I T Hyderabad hundred six rank पे। अगर हम बात करें ओवरऑल रैंकिंग तो most university are from Japan. तो एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में किस देश से सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटी ने फीचर किया है रैंकिंग में? जापान होगा आंसर, 117 यूनिवर्सिटीज़ के साथ। China 95, India 75, Iran 65, तुर्की 61। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है। अब हम बात करेंगे global startup ecosystem report released by Startup Genome, headquarter है San Francisco California. Bengaluru top किया है, startup ecosystem has gain twenty rank, Mumbai thirty first, not top but from India Bengaluru has achieved best rank, बीसवें रैंक पे है, मुंबई इकतीस रैंक पे। टॉप पांच शहर हैं, सिलिकॉन वैली यूएसए जो मेन एक्चुअल सिलिकॉन वैली है, इंडिया का सिलिकॉन वैली बेंगलुरु कहा जाता है, ग्लोबल सिलिकॉन वैली जो है यूएसए में है, ये नाम ही है शहर का। लंदन और न्यूयॉर्क दूसरे पे, बट एक को ती, तीसरा दिया गया, दूसरे तीसरे ऐसे। लॉस एंजलिस फोर्थ पे, इसराइल का तेल अवीव फिफ्थ पे है। ठीक है, तो ये क्या था ग्लोबल स्टार्टअप, ऐसे शहर जहां स्टार्टअप अच्छे से फलता फूलता है, शुरू होता है, ग्रोथ होता है, स्टार्टअप इकोसिस्टम बहुत अच्छा है, उसकी रैंकिंग ये है। आगे हम बात करते हैं ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक।
International Institute of Management Development के द्वारा रिलीज किया जाता है। भारत की रैंकिंग 40 से चौंसठ देशों में। Competitiveness is measured on 336 criteria and four factors. चार फैक्टर क्या हैं? Economic performance, government efficiency, business efficacy और इंफ्रास्ट्रक्चर। इस चार फैक्टर पे मैं वो सारे चीज़ बता रहा हूँ जिससे कोई पॉसिबिलिटी ना छूटे, कितना भी टफ सवाल पूछ दे मैं गारंटी दे रहा हूँ। टॉप फाइव कंट्री कौन है? डेनमार्क, आयरलैंड, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर और नीदरलैंड। बॉटम फाइव कंट्री कौन है? Venezuela, Argentina, Mongolia, South Africa and Brazil. ठीक है, Venezuela, Argentina, Mongolia, South Africa and Brazil. Top five आपको ध्यान रखने हैं, Denmark, Ireland, Switzerland, Singapore and Netherland. Bharat की रैंकिंग है चालीस। नेक्स्ट हम बात करते हैं Quacquarelli Symonds world university ranking 2024, तेईस है चौबीस के लिए निकाला गया बीसवां संस्करण है। टॉप पे रहा यूएसए का Massachusetts Institute of Technology MIT for the twelfth time. University of Cambridge second rank पे है, University of Oxford third rank पे, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी फोर्थ रैंक पे, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी फिफ्थ रैंक पे। आईआईटी बॉम्बे 149 सबसे बेस्ट है इस सूचकांक में, IIT Delhi 197 rank, IISc Bengaluru 225, IIT Kharagpur 271 and IIT Kanpur 278। The National University of Singapore is the only institution from Asia to to secure a place in top 10। ठीक है, तो आईआईटी बॉम्बे सबसे बेस्ट रहा एक सौ उनचास रैंक पे, Massachusetts Institute of Technology rank one पे रहा बारहवें बार। बीस एडिशन हो चुका है जिसमें से बारह बार एमआईटी ही टॉप पे रहा। अब हम आगे बढ़ते हैं energy transition index by World Economic Forum. Top three country कौन कौन से हैं? स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड और स्विट्जरलैंड। टॉप पाँच हो गए, बता दिए। भारत की रैंकिंग है 67, इंडिया की रैंकिंग 67 है, फ्रांस की रैंकिंग सात है। Is the only country from G twenty group to feature in top ten. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, France is the only country from G twenty to feature in top ten. अब हम आगे बढ़ते हैं, ग्लोबल पीस इंडेक्स, वैश्विक शांति सूचकांक, Institute for Economics and Peace. Bharat की रैंकिंग क्या रही? 126। भारत का रैंकिंग बहुत खराब दिया गया एक सौ तिरसठ देशों में। बॉटम फाइव कंट्री कौन कौन से हैं? सबसे कम शांति है अफगानिस्तान में, येमेन में, सीरिया में, साउथ सूडान और कॉन्गो। तो बॉटम है अफगानिस्तान एक सौ तिरसठ रैंक के साथ। टॉप फाइव नेशन कौन कौन से हैं आप फिर देखो, आइसलैंड, डेनमार्क, आयरलैंड, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रिया।
नेबरिंग कंट्री जो भारत के पड़ोसी देश है उन सभी को अच्छी रैंकिंग दी गई है सिवाय पाकिस्तान और म्यांमार के। आप देख सकते हो भूटान को सत्रह रैंक, मालदीव्स को <coughs> sorry twenty three rank, Nepal seventy nine rank, China eighty rank, Bangladesh eighty eight, Sri Lanka hundred seven, Myanmar एक सौ पैंतालीस, पाकिस्तान वन फोर्टी सिक्स। तो ये था ग्लोबल पीस Index जिसमें भारत की रैंकिंग एक सौ छब्बीस। टॉप पांच देश आप देख चुके हैं जो हाईलाइटेड है इन द बॉक्स। अब हम बात करते हैं world press freedom index, very important, published by Reporters Without Borders, Paris based है। भारत की रैंकिंग है एक सौ इकसठ, one sixty one, I think पिछला वाला वन ट्वेंटी सिक्स था, सॉरी वन सिक्सटी वन। भारत किस कैटेगरी में है आपसे पूछा जाएगा, वेरी सीरियस कैटेगरी, ठीक है। और भी कैटेगरी हैं, सेटिस्फैक्ट्री है और डेंजरस है, इस तरीके से। टॉप पाँच नेशन कौन कौन से हैं? टॉप पाँच नेशन से नॉर्वे, फिर आप देखो Ireland, Denmark, Sweden, Finland. Bottom five nation कौन कौन से हैं? नॉर्थ कोरिया एक सौ अस्सी, चाइना one seventy nine, Vietnam one seventy eight, Iran one seventy seven और तुर्कमेनिस्तान वन सेवेंटी सिक्स। तो विश्व वैश्विक विश्व प्रेस आज़ादी सूचकांक भारत की रैंकिंग एक सौ इकसठ, वन सिक्सटी वन। अगला है नेशनल वाटर अवार्ड, ये देसी सूचकांक है, नेशनल Index है। बेस्ट स्टेट कैटेगरी एमपी, अब ये दिया गया डिपार्टमेंट ऑफ ये, अ, वाटर, जल शक्ति मंत्रालय, ये सब के द्वारा। मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश रैंक वन पे रहा, उड़ीसा रैंक सेकंड, आंध्र प्रदेश और बिहार थर्ड रैंक पे रहा। Best district Ganjam Orissa, best village panchayat Jagannathapuram Bhadradri, Bhadradri Telangana का है village panchayat. Best urban local body Chandigarh, Indore और Surat. Best school Jamiyatpura primary school Mehsana Gujarat. Best industry Barauni thermal power station Begusarai Bihar. तो इतना आपको याद रखना है नेशनल वाटर अवार्ड्स में। इसको प्रेजेंट किया था वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने। अगला है स्टेट एनर्जी एफिशिएंसी Index, ये भी नेशनल Index है by bureau of energy efficiency and ministry of power. सात सेक्टर को कवर किया जाता है, buildings, industry, municipal service, transport, agriculture, discom यानी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी जो बिजली डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी होती है, और क्रॉस सेक्टर। पांच states are in front runner, साठ पॉइंट से ज़्यादा। वो पांच स्टेट कौन कौन से हैं? आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरल, राजस्थान और तेलंगाना। चार स्टेट्स अचीवर में हैं, असम, हरियाणा, महाराष्ट्र और Punjab. Best performing states in the state group are, अब ओवरऑल की बात हो रही है, best performing state Chandigarh, Andhra Pradesh, Assam और कर्नाटका, ठीक है, ये चार।
अब हम बात करेंगे national manufacturing innovation survey by department of science and technology, United Nation Industrial Development Organisation UNIDO के द्वारा। Karnataka has top in IMI index, Telangana second and Tamil Nadu third. मतलब कि मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन में सबसे शीर्ष पर है कर्नाटका, दूसरे पे तेलंगाना, तीसरे पे है तमिलनाडु। ठीक है, by department of science technology और यूनिडो के द्वारा। नेक्स्ट है data centre quarter one 2023 report by Knight Frank. Shanghai holds the first position of 2692 megawatt capacity and is followed by Tokyo. Mumbai तीसरे रैंक पे है data center markets in the Asia Pacific region with a total capacity of 2337 megawatt. The report focuses on 9 emerging market in Asia Pacific. वो देश हैं बैंकॉक, हांगकांग, सॉरी शहर Hong Kong, Kuala Lumpur, Mumbai, Seoul, Shanghai, Singapore, Sydney और टोक्यो। तो एशिया पैसिफिक को ही ये कवर किया report by Knight Frank. Mumbai third पे है, बस आपको याद रखना है, शंघाई टॉप पे है और टोक्यो सेकंड पे है। अगला है global annual housing price growth index, Knight Frank India के द्वारा prime global cities index, value based index tracking prime residential prices, मतलब कि रेसिडेंशियल प्राइस को कवर किया गया है कुल 46 देशों, अ, शहरों में वर्ल्ड वाइड। मुंबई की रैंकिंग है 6 ग्लोबली, मतलब ग्लोबली मुंबई की रैंकिंग, नॉट ग्लोबली, हाँ ग्लोबली 46 शहरों में मुंबई छठे रैंक पे है इन द मतलब residential prices, pricing of residential property. ठीक है, और इसमें टॉप पे किया दुबई, दुबई में सबसे ज़्यादा रेसिडेंशियल महंगा है, तो इसी को ये इंडेक्स कवर किया है। तो ये थे लास्ट 4 मंथ के इंडेक्स रैंकिंग रिपोर्ट, और आई होप आपने वीडियो देखा होगा यहाँ तक, और आप बुक्स एंड ऑथर्स के वीडियो और Current Affairs के वीडियो को ज़रूर देखें। So thank you very much for watching the video. Thank you.